आइए अब सुपारी की तरफ ले चलते हैं। आहा, दोहरा नहीं खाना है, सुपारी से धन धनाधन का फायदा लेना है। कैसे, नोट करिए एक सुपारी का दिव्य चमत्कार आज के इस ब्रह्मास्त्र में। एक सुपारी लेकर के हल्दी में रंग लीजिए। हल्दी को गीला करने के लिए गुलाब जल या गंगा जल का इस्तेमाल करिए। इसके बाद सुपारी को किसी सिक्के पर रख दीजिए, एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये, पाँच रुपये, सात, किसी पे भी। और श्रींग श्रींग श्रींग, S H R E E N G, श्रींग तीन बार जपना है। और सिक्के सहित सुपारी को लाल कपड़े में रख देना है, लाल रंग के रुमाल में बांध देना है। और सर से तीन बार क्लॉकवाइज दक्षिणावर्त घुमा लीजिएगा और ले जाकर के धन स्थान पर रख दीजिएगा। दीपावली की रात, इसके बाद अब दीपावली की रात घर के बाहर किसी पेड़ में, किसी पौधे में डाल दीजिएगा। बस इतना सा करिए और शुभता का आनंद उठाइए।